बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तुम प्यार आज हम बगैर दूध के इतनी मज़ेदार और लजीज barfi बनाएंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। ये सस्ती तो पड़ती है, ख़ास बात ये कि बनानी इतनी आसान है कि आप हैरान रह जाएंगे। जस्ट मैदे के साथ हम इसको बनाएंगे और इसका टेस्ट आप खोए वाली बर्फ़ी का भी भूल जाएंगे सिखा के। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर एक बहुत अहम बात अक्सर मैं वीडियो में बताता ही हूँ, आज आपको करके भी दिखाता हूँ। मैदा जितना भी साफ़ आपको मार्केट से मिले, किसी ब्रांड का हो या खुला हो, कभी भी उसको आपने छानने के बगैर यूज़ नहीं करना, ठीक है। आपकी छन्नी और आपकी जो परात है, जो डिश है, वो दोनों ड्राई होनी चाहिए। चलें जी, अब बिल्कुल साफ़ है, लेकिन फिर भी हमने इसको छान लिया, ठीक हो गया। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब एक खूबसूरत सा पैन लेंगे और एक कप हम इसमें देसी या डालडा घी लेंगे, जो भी अवेलेबल हो, ठीक है। कुकिंग ऑयल में ये Recipe नहीं बनेगी तो आपने घी का ही इस्तेमाल करना है। अब यहाँ पे चीज़ों को अच्छे से साफ़ किया करें, कोई भी चीज़ ज़ाया नहीं होनी चाहिए, इससे आपके रिज़्क में बरकत आती है। चलें जी, अब आपने लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर इस ऑयल को पकाना है। ये थोड़ी सी अजीब बात है, लेकिन आपने ऐसे करना है, हमने इस घी के कच्चेपन को दूर करना है लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर, हाई फ्लेम नहीं आपने करना। उसके बाद ये तकरीबन पाँच चार मिनट का काम होगा। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक कप हम लेंगे मैदा, जिसको हमने छान लिया था, ठीक है। ये Recipe आप आटे से भी बना सकते हैं, लेकिन मैदे से लुक और फ्लेवर अच्छा आता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपने क्या करना है, ध्यान से सुनिए, इस Recipe की जान इसी चीज़ में है। इसकी आपने ठीक ठाक जो है वो पकाई करनी है। इस ये देखें आप, बहुत जल्दी ये मिक्स हो जाएगा, गुठलियाँ नहीं बनेंगी, इस चीज़ की आपने टेंशन लेनी। जिस चीज़ की आपने टेंशन लेनी वो ये कि आपने इसकी पकाई करते जाना है जब तक कि ये इसके ऊपर बबल्स आने ना शुरू हो जाएं और एक शानदार सी, एक धीमी सी आपको ना खुशबू आना शुरू हो जाएगी, जैसे किसी चीज़ की भुनाई की खुशबू आती है। जैसे हम जब हलवा बनाते हैं तो सूजी की खुशबू आती है ना ऑयल में, तब हम इसमें शीरा या पानी डालते हैं तो वही खुशबू आएगी। अब एक चुटकी इसमें हम ज़ीरा सॉरी इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे आपकी मर्ज़ी है, आप चाहें तो कोई भी फ्लेवर ऐड कर सकते हैं, वनीला वनीला फ्लेवर दे सकते हैं, इलायची चाहें इलायची का फ्लेवर दे सकते हैं। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट हम वनीला से भी ये Recipe बनाएंगे। तो ये देखिए, हमने बहुत अच्छी तरह से रोस्ट करके मैदे के कच्चेपन को दूर कर लिया, इसको दानेदार कर लिया, इसको खुशबूदार कर लिया, ठीक हो गया। अब ये ऑप्शनल चीज़ है, खुश्क मिल्क आप इसमें ऐड करें, ठीक है, ना हो तो ना ऐड करें बेशक, ठीक है। ये एक ऑप्शनल चीज़ है, एक से दो चम्मच इसमें हम ऐड कर देंगे, इससे फ्लेवर ज़रा बेहतर आ जाएगा। वैसे इसकी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। मैं आपको बता दूं, जो बेकरी में ये Recipe आपको मिलती है वो इसमें दूध ऐड नहीं करते। चलें जी, अब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरी और सबसे अहम चीज़ कि जब आपने इसको पका लेने के बाद इसकी खुशबू आना शुरू हो गई, दानेदार हो गया, तब आपने इसको बॉल में ऐड कर लेना है और फिर आपने इसको ठंडा कर लेना है, ठीक है, गर्म नहीं रहने देना। जब ठंडा हो जाए तब इसके अंदर हम एक से डेढ़ कप पिसी हुई चीनी ऐड कर रहे हैं। चीनी से क्या होगा, ऑफ कोर्स ये मीठा तो होगी ही हमारी Recipe. ख़ास बात ये कि इससे ये दानेदार बनेगी, ठीक है, खस्ता बनेगी। हाफ कप हमने ऐड की है। अब इसकी हम करेंगे मिक्सिंग ताकि मिक्सिंग में आसानी हो और जब ये अच्छे से मिक्स हो तभी इसमें बाकी भी ऐड करके मिक्स करेंगे। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिया करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से भी एक नाम होता है कि हम सही काम कर रहे हैं। और अगर पहले से किया हुआ है तो थैंक यू सो मच। तो यहाँ पे ये लीजिए, अब आपने क्या करना है, चीनी की मिक्सिंग ओवर मिक्सिंग नहीं करनी, दाना आपने चीनी का बाकी रहने देना है। फिर आप एक प्लेट को इस तरह से ग्रीस कर लेना है और उसके ऊपर इस सारे मिक्सचर को, को आपने पोर कर देना है। ये देखिए जी, इसके अंदर चीनी का दाना अभी भी मुझे साफ विजिबल है, नज़र आ रहा है। आपने क्या करना है, इसको देना है स्टे, फ्रिज में रख दें या ओपन इन्वायरमेंट में रख दें। ये क्या होगा, ये बैठ जाएगा, ये हार्ड हो जाएगा। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो इसको मैंने फ्रिज में रखा था कोई एक से दो घंटे। उसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। देखें, किसी भी Recipe में जो प्रेजेंटेशन होती है, जो फाइनल लुक होती है, वो बहुत मैटर करती है। नफासत, खूबसूरती बताती है कि आपकी महारत क्या है। तो यहाँ पे हमने कटिंग कर ली है। अब इसके ऊपर ये देखें बहुत आसानी से उतर जाएगा। इसको वापस रखते हैं, ड्राई फ्रूट्स लगा देते हैं। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे हमारे हाथों में, हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसी तरह barfi की Recipe के लिए, yummy And Tasty recipes के लिए, स्नैक्स Recipes के लिए, sweets Recipes के लिए, मिठाइयों की Recipe के लिए ijaz Ansari food secrets के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआओं में याद रखिए। अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।